नमस्कार दोस्तों, अगर बिहार में आपने शिक्षक बनने के लिए टीआरई 3.0 में आवेदन किया है तो आप सभी को पता होगा कि जो परीक्षा हुई थी वो तो रद्द हो चुकी है। अब आपको इंतज़ार है दोबारा होने वाली परीक्षा की। तो दोबारा होने वाली परीक्षा की जो तारीखें हैं टीआरई थ्री की, वो घोषित की गई थी कि भाई 10 से 12 जून में हम टीआरई थ्री की परीक्षा करवा लेंगे। लेकिन दोस्तों, अब सूत्रों के हवाले से एक और बड़ी खबर आ चुकी है और ये जो 10 से 12 के बीच में परीक्षा होने वाली थी, ये भी अब कैंसिल हो चुकी है, इसमें भी बदलाव हो चुके हैं। जी हाँ, बीपीएससी अब इस 10 से 12 को होने वाली परीक्षा 20 जून से करवा सकता है और इस पर निर्णय ले सकता है। जी हाँ, 20 जून से यानी कि 20-21 जून में इस परीक्षा को संभवतः करवाया जा सकता है। टीआरई 3.0 के सभी वर्गों की, चाहे वो 1 से 5 की बात हो, 6 टू 8 की बात हो, 9 टू 10 की बात हो, 11 टू 12 की बात हो, सबकी जो परीक्षा है वो 20 या 21 जून में दो दिनों में कराई जा सकती है। 4 जून के बाद फाइनल रूप से परीक्षा केंद्रों की सूची तैयार हो जाएगी और ये जो निर्णय है वो इसलिए लिया जा सकता है क्योंकि अभी परीक्षा केंद्रों की फाइनल सूची तैयार नहीं है। 4 जून के बाद परीक्षा केंद्रों की फाइनल सूची तैयार हो पाएगी, तो ऐसे में 10 से 12 जून में परीक्षा करा पाना संभवतः जल्दबाजी में नहीं हो पाएगा और इसी कारण से इस डेट को बढ़ाए जाने की खबर निकलकर आई है कि अब यह परीक्षा 20 जून के बाद ही हो पाएगी। इसके साथ ही हेड टीचर, हेड मास्टर, यूपीएसएससी की जो परीक्षाएँ हैं उसमें भी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। 16 जून को देश भर में आयोजित होगी यूपीएससी पीटी की जो परीक्षा है, हेड टीचर की जो परीक्षा है वो 13 जून को ही आयोजित होगी, हेड मास्टर की 14 जून को ही कराने का लक्ष्य है। टीआरई थ्री में कुल पौने पाँच लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। प्राइमरी से प्लस टू तक की परीक्षा में पाँच दिनों का समय इस बार लग सकता है, यानी कि अब 20 जून के बाद जो परीक्षा समय निर्धारित हो रहा है वो पाँच दिनों तक ये परीक्षा कराई जा सकती है और 15 जुलाई को हो सकता है इसका रिजल्ट जारी। जी हाँ, 15 जुलाई को इसका रिजल्ट जो है टीआरई थ्री का वो जारी हो सकता है, क्योंकि टीआरई फोर का जो कैलेंडर है, ठीक है, वो आयोग उसमें कोई बदलाव नहीं करना चाहता है। वो अगस्त में जिस प्रकार से सभी प्रक्रियाएँ होनी है वो उसी समय प्रक्रिया को टीआरई फोर का वो करना चाह रहा है और इसी कारण से हर हाल में 15 जुलाई तक टीआरई थ्री को ओके कर देगा, यानी कि रिजल्ट जारी करके शिक्षा विभाग को मामला सौंप देगा और शिक्षा विभाग फिर आगे की काउंसलिंग वगैरह, नियुक्ति वगैरह वो कार्रवाई करता रहेगा। ठीक है, तो टीआरई फोर और टीआरई थ्री को लेकर ये बहुत ही बड़ी अपडेट है बी यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से। तो ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट आप आगे भी देखना चाहते हैं और ऑफिशियल लेटर की जानकारी पाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।